हो है कि खबर बेराइच से है में आदम-खोड बेडिये ने फिर से हमला किया है बेड़िये ने साथ साल के पारस के गले पर पंजह मारा है जिस से बच्चा गाल हुआ H है श्कार का बुद्द का अब है बिए था के आप तस्वीर जिस बच्चे पर आटाक हुआ है बेड killers लगातार आदम खोर भेड़ी की दहशत जाए और लोग परेशान हो चुके हैं डर के साह में जीने को मजबूर हैं दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं एक बुज़ूर की जिस पर भेड़ी ने अटाक किया है इस वक्त आप देख सकते हैं कि नकाही गाओं का ये बच्चा है जहां पर करीब डेड़ से दो बज़े के करीब इन आदम खोर भेड़ीयों ने इस पर हमला किया इसकी गरदन पर आप देख सकते हैं कि गंभीर रूप से ये घायल हुआ जिसके बाद इसको मासी प्रात्मिक स्वास्केंद में भर्ती कराया गया जब हमला हुआ तो उस वक्त चारपाई पर इसकी माँ भी मौजूद थी उनसे भी हम बात करने की कोशिस करेंगे कितने बजे की घटना है पूरी बात बताएए कैसे हमला हुआ तो क्या ये बच्चा उस वक्त घर के बाहर सो रहा था च्छतपी सो रहा था क्यों कैसे अंदर गुशा हुआ जैसा कि आपने सुना कि अधिकतर मामलों में गेट ना होने पर सीधे भेडिया जो है वो अंदर गुश रहा है और बचों को टार्गेट कर रहा है बेटा क्या नाम है आपका पारस कैसे ये पूरी घटना हुई बताएए पूरी बात जैसा कि आपने सुना ये बचा कह रहा है कि इसके घर में गेट नहीं था जिसके चलते देर रात ये भेडिया घुसा और उसके बाद इस पर हमला किया क्योंकि इसकी माई इसके साथ सो रही थी तो उन्होंने जब भेडिये को भगाया तब वो जाकर इसे छोड़ कर भागा इसके साथ ही एक सक्स और है जो भेडिये के हमले में गंभी रूप से गयाल हुआ है हम उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे और जाने की जानेंगे कि क्या नाम है आपका कहा के रहने वाले हैं? लगा कि जब दावेयन तो छोड़ दिया हमको तो वह भगा आगे के पतला है पीछे के मोट है बार भी हैं उगे बड़े बड़े तो जैसा कि आपने सुना कि आदम खोर बेडिया इस लिबल पर एग्रेशिव है कि जैसे ही लोग रात में दरवाजा खोलते हैं वैसे ही वो प लोगों की जान चली गई है आठ बच्चे शामिल हैं घायलों की बात ले तो तीस लोग आदम खोर बेडिया के हमलों में घायल हुए है हमारे सवारता ने महसी के प्रात्मिक स्वासे केंदर के डॉक्टर से बात चीप की है आदम खोर बेडियों के हमले से लगातार इस पूरे इलाके में दैसत व्याप्त है इस वक्त मैं महसी के प्रात्मिक स्वासे केंद में पहुँचा हूँ जहां के प्रभारी इस वक्त डॉक्टर आसिस वर्मा साब हमारे साथ महजूद हैं जिसें बात करेंगे सर लगातार बेडियों के हमले जारी हैं आज भी दो लोगों को एडमिट कराया गया है क्या हालत है उनकी कैसी है उनकी हालत गंभीर नहीं है नॉर्मल इंजिरीज आई है जिसका प्राइम ने इफचार कर दिया गया है और वो खत्रे के बाहर है भी हमारे पास थे कितने लोगों को यहां पर भरती कराया गया इन दोने लोगों को मिला लिया जाया है तो तीस लोगों सिंपल इंजिरीज से ग्रसित लोग है हमारे पास थे अभी टोटल तीस लोगों जाएंगे जैसा कि आप डाक्टर साब बता रहा हैं आप वो लिश्ट बिख सकते हैं कि यहां पर एक लिश्ट लगाई गया है जिसमें बाकाइदा हर उस सक्स का नाम और एड्रेस का भी जिक्र किया गया है जो आदम खुर भेडियों के हमले से गायल हुए है इस लिश्ट को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अब तक 30 लोगों को आफीसियल तोर पर ये भेडिया हमला कर घायल कर चुका है और यही कारण है कि लगातार इस पूरे इस पूरे इसलाके में दैसत का महौल है खौफ का महौल है वन भाग की लाख कोसिसों के बावजूद आदम खुर भे लाखे में व्याक्त दैसत को भी कम किया जा सके अब देखना ये होगा कि वन भाग को आखिर ये सफलता कब मिलती है कैमरमन रवी गुपता की साथ राजी प्रताप सिंग न्यूजेटिंग बहराईच महराईच में अभी भेडियों की देश्वत बरकरार है वन भीफाक की टीम लगातार सर्च ऑ परेशन चला रही है वेफाक की टीम ने दोनों भेडियों को पकड़ने के लिए प्रयास शुरू कर दिया है और लगातार ही ये प्रयास चल रहा है बहराईच में 8 मच्चों समेट 9 लोगों की भेडियों ने जान ले ली और 4 आदम खोर भेडियों को वनवेभाग की टीम पकड़ भी चुकी है लेकिन अभी कई और भेडियों को पकड़ना बागी है लगातार वनवेभाग को ये चक्मा दे रही है बहराईच में आतंका परियाई बने इद भेडियों को पकड़ने के लिए वनवेभाग लगातार कोसिस कर रहा है जिसके तैट कल सनिवार को दो बार भेडिये ट्रेस हुए एक बार सुबा के पहर में और दूसरी बार देर साम को ट्रैक हुए दोनों ही थर्मल रडार में कैस किये गए दोनों भेडिये एक साथ मुमेंट कर रहे थे जिसके बाद घेरा बंदी की गई लेकिन दुरभागिवस देर रात ये जो वन विभाग का ट्रैक था उसमें एक बार फिट चक्मा देकर ये भागने में काम्याब हो गए वन विभाग ने अपना ये आपरेशन शुरू कर दिया है और कोशिस कर रहे हैं कि इस इलाके में जहां पर इस यहां मैं खड़ा हूं ये गुर्भक्स पुरुवा का इलाका है यहीं पर बीते दिनों कई आदम खुर भेडियों को ट्रैक किया गया था उनको रेस्क्यू कि अब देख सकते हैं कि वन विभाग के बड़े ऑफिसर्स एक बार फिर से यहां पहुंच चुके सर क्या अपडेट है बस अपरेशन शुरू होने वाला है भी कुछ हुआ है तो हमारी पूरी टीम लगने वाली है आगे लगी हुई भी दो चार टीमें तो और लोगों को वा गए उनका मुवमेंट बहुत तेजब तो दीरे दीरे जो ड्रोन की आवाज है उसको आचाने लगे जैसे यह आवाज देखते हैं सुनते हैं उसके बाद वह बहुत लंबी दूरी तेंग करते हैं एक मिनिट एक घंटे में हमको लग रहा है चार-पांच किलो मिटर चले ज बैजन में चार लोगों की मौत हो चुकी है पिछले चार दिनों से वन्विभाक आदम खोर-बाहग को पकड़ने के लिए रिस्क्यू उपरेशन चला रहा है ड्रोन योके मदद से बाक की तलाश की जा रही है दो लाकि में चार कींजरे के लिए इलाके में चार किंजरे ल झाल